Hey guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आप लोगों को ICAR exam 2021 को लेकर कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं उसके बारे में बात करने जा रहा हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और हाँ, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, सबसे पहले मैं ड्रेस कोड के बारे में बात करने जा रहा हूँ कि आपको अपना ड्रेस कैसा रखना है। दोस्तों, जो आपका ड्रेस रहेगा वो सिंपल होना चाहिए। सिंपल कहने से तात्पर्य जो आप पैंट और शर्ट टी शर्ट पहन रहे हैं उस पर किसी भी प्रकार के कोई प्रिंटिंग नहीं होनी चाहिए। प्रिंटिंग से तात्पर्य उस पर कुछ लिखा ना हो, उस पर कोई चित्र ना बना हो, इस चीज़ों का आप ख्याल ज़रूर रखिएगा। आप स्लीपर पहन के जाइएगा, शूज़ अवॉइड करिएगा और आप लोअर भी पहन सकते हैं। और आपके पास कोई भी मेटेलिक चीज़ नहीं होनी चाहिए, खास करके अवॉइड करें, जैसे वॉच हो गया या फिर चैन हो गया और जो अदर्स चीज़ें होती हैं जो मेटेलिक में आती हैं और जो जनरल तौर पे यूज़ की जाती हैं उसको अवॉइड करनी है। और आपके पास जो डॉक्यूमेंट्स की बात हम करेंगे, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको ज़रूर रखने हैं एग्ज़ाम के दौरान, वो हैं Aadhaar card, admit card, admit card खास करके कलर में, सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो आपने भरा है उसको, और आपके पास कोई एक पहचान पत्र रखना है। पहचान पत्र में आप आधार कार्ड रखते हैं, रख सकते हैं, पैन कार्ड रख सकते हैं, वोटर आईडी रख सकते हैं। और दोस्तों, कम से कम अपने पास दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो ज़रूर रखिएगा, क्योंकि इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है एग्ज़ाम सेंटर पर। अगर आप नहीं ले जाते हैं तो आप पर काफ़ी ज़्यादा परेशानियाँ फेस करनी होंगी। तो दोस्तों, ये चीज़ें हो गई। और तीसरी चीज़ ये कि अपने पास कम से कम 50 एम एल का एक सैनिटाइज़र और एक मास्क ज़रूर रखिएगा, क्योंकि इसके बिना आपको एंट्री नहीं मिलेगी। अगर आप नहीं लेते हैं तो आपको परेशानियां फेस करनी होंगी। और हाँ दोस्तों, एग्ज़ाम से पहले आप एन टी ए की ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर मॉक टेस्ट ज़रूर दे लीजिएगा, क्योंकि एग्ज़ाम के दौरान अगर आप मॉक टेस्ट नहीं दे के जाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा परेशानी फेस करने को मिलेंगी, क्योंकि वहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो समझने में थोड़ी सी समय लगती हैं और आप समझ सकते हैं उस दिन आपके समय की क्या अहमियत होगी। आप कितने ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन महसूस करेंगे एग्ज़ाम हॉल में, क्योंकि आप पहली बार एग्ज़ाम देने जा रहे होंगे, ऑनलाइन एग्ज़ाम वो भी देने जा रहे हैं, तो चीज़ें आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं। इसलिए आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट ज़रूर दीजिएगा। और अब मॉक टेस्ट आप अपने फ़ोन से, लैपटॉप से, पीसी से, आपके पास जो भी गैजेट्स हैं उसका आप दे सकते हैं। दोस्तों, यही थोड़ी बहुत चीज़ें थी जो जनरल इंस्ट्रक्शन के तौर पर मुझे बतानी थी, मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बता दिया। दोस्तों, ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.